नमस्कार दोस्तों, मैं प्रियंका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel exam T20 में स्वागत करती हूँ। आज की क्लास थोड़ी सी स्पेशल है आप लोग के लिए, क्योंकि मैं लेकर के आई हूँ हिंदी में वर्णमाला और वर्तनी से रिलेटेड प्रश्न जो कि आपके एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। और ये प्रश्न लगभग 200 के आसपास हैं, 200 से अधिक प्रश्न मैं आप लोग को सॉल्व कराऊंगी सिर्फ एक ही क्लास में, जो कि सभी एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप अभी UP triple S C video re exam देने वाले हैं, उसके साथ साथ जैसे जूनियर असिस्टेंट है, पुलिस की प्रिपरेशन करने वाले बच्चे हैं, या फिर अभी बीएड का एंट्रेंस एग्ज़ाम होने वाला है जिसमें भी हिंदी पूछी जाएगी, उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। इनमें हमने सबसे इम्पॉर्टेंट जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स हैं उनको इन्वॉल्व किया, उनसे रिलेटेड जो प्रश्न हैं वो सारे इसमें दिए गए हैं। एक एक करके आप सभी प्रश्नों को मेरे साथ हल कर सकते हैं। इससे पहले की जो क्लासेस हैं वर्णमाला और यहाँ तक कि भाषा का विकास, ये हम पढ़ा चुके हैं आपको। उससे प्रश्न भाषा का जो विकास है, हिंदी भाषा का विकास, उसके प्रश्न कराए भी जा चुके हैं। आज हम लोग वर्णमाला करेंगे, उसके साथ साथ वर्तनी भी करेंगे। आज सिर्फ इतना कंप्लीट करेंगे, नेक्स्ट क्लास में आप लोग तत्सम तद्भव जैसे इनसे रिलेटेड प्रश्न भी सॉल्व करने को पाएंगे। तो अभी आज हम सबसे पहले वर्णमाला स्टार्ट करते हैं, इसके प्रश्न हल कीजिए, उसके बाद आगे का देखते हैं। और सबसे पहले आप लोग क्या करिए, कॉपी और पेन लेकर के रख लीजिए। जो भी प्रश्न मैं करा रही हूँ उसका आप स्कोर ज़रूर कमेंट कीजिएगा, आपका कैसा स्कोर रहा। सबसे पहले प्रश्न पे आते हैं जिसमें पूछा गया है वर्णमाला किसे कहते हैं। शब्द समूह को, वर्णों के संकलन को, शब्द गणना को, या फिर वर्णों के व्यवस्थित समूह को। हमें बताना है वर्णमाला किसे कहते हैं। वर्णमाला वर्णों के व्यवस्थित समूह को कहते हैं। अगला प्रश्न है, उच्चारण के आधार पर वर्णों की संख्या कितनी है? 45 है, 48 है, 50 है या फिर 52 है। इसका सही उत्तर आप सभी लोगों को देना है। उच्चारण के आधार पर बताना है कितने हैं वर्णों की संख्या, और इसका सही उत्तर है 45। आप बताइएगा लिखित आधार पर वर्णों की संख्या कितनी है। अगला प्रश्न है, स्वरों के वर्गीकरण के कितने प्रकार हैं? दो हैं, तीन हैं, चार हैं या फिर सात हैं। इनमें से बताना है कौन सा सही उत्तर है। तो स्वरों के वर्गीकरण कितने प्रकार से हैं? सात प्रकार से। मैंने क्लास कराई है, आप सभी लोग को अगर प्रश्न नहीं हल हो रहे तो आप क्लास भी जरूर कीजिए। ओ औ, इस प्रश्न में बताना है ओ औ किस प्रकार की ध्वनियाँ हैं। ओष्ठ हैं, तालव्य हैं, कंठोष्ठ हैं या फिर कंठ तालव्य हैं। इनमें से हमें सही उत्तर बताना है और इसका सही उत्तर हो जाएगा ओ औ कंठोष्ठ है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण संयुक्त स्वर के अंतर्गत आता है? उ, औ, ई और री। इनमें से बताना है कौन सा है जो संयुक्त स्वर है। इसका सही उत्तर हो जाएगा औ।
संयुक्त स्वर अ हो जाएगा, ठीक है, और मूल स्वर है। हिंदी में दीर्घ स्वरों की संख्या पूछी गई है, कितनी है ये हमें बताना है। उत्तर दिया गया है दो, पाँच, सात या फिर नौ। इसका सही उत्तर होगा, हिंदी में दीर्घ स्वरों की संख्या बतानी है, ये है सात। जिन स्वरों के उच्चारण में मुख विवर या मुख द्वार जिसे बोलते हैं बंद रहता है, उन्हें क्या कहते हैं? संवृत कहते हैं, अर्ध संवृत कहते हैं, विवृत कहते हैं या फिर अर्धविवृत कहते हैं। इनमें बताना है जिन स्वरों के उच्चारण में मुखद्वार बंद रहता है उन्हें हम क्या कहते हैं। उन्हें हम, इसमें से आप लोग भी ऑप्शन अपना कमेंट करते जाइएगा, संवृत कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण विवृत स्वर है? अ है, उ है, ए है या फिर आ है, इनमें से बताना है। और विवृत कौन सा है? आ। फिर उसके बाद पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा स्वर अवृतमुखी है? अवृतमुखी है उ, ओ, आ या फिर अ, इनमें से बताना है कौन सा सही है। इसमें अ, जो अ है वो अवृतमुखी है। नेक्स्ट है जिन स्वरों के उच्चारण में हवा मुंह के साथ साथ नाक से भी निकलती है उन्हें क्या कहते हैं? अनुनासिक कहते हैं, निरनुनासिक कहते हैं या फिर वृतमुखी या फिर अर्धसंवृत कहते हैं। और इसका सही उत्तर होगा अनुनासिक। इन्हें क्या बोलते हैं? अनुनासिक बोलते हैं। अगले प्रश्न में बताना है सामान्यतः व्यंजन कितने होते हैं? तीस, पैंतीस, चालीस या फिर पैंतालीस। सामान्यतः व्यंजन पैंतीस होते हैं। स्पर्श व्यंजन को क्या कहते हैं? मतलब उनको और किस नाम से भी जानते हैं? अंतस्थ व्यंजन, वर्गीय व्यंजन, मूल व्यंजन या फिर अन्य व्यंजन। इसका सही उत्तर है वर्गीय व्यंजन। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा व्यंजन लुंठित है? या, ल, रा या फिर ढा। इसका सही उत्तर याद रखिए लुंठित में रा आता है। निम्नलिखित में से पार्श्विक व्यंजन का पहचान करना है। इसमें ड़ा है, रा है या हा है या फिर ला है। सही उत्तर देना है। देखिए लुंठित और पार्श्विक व्यंजन जो है वो सेम ही होगा, ला होगा। धा व्यंजन का उच्चारण बताना है, स्थान क्या है? मूर्धन्य है, तालव्य है, दंत्य है या फिर ओष्ठ्य है। धा क्या है? मूर्धन्य है। प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा व्यंजन क्या कहलाता है? अघोष, अल्पप्राण, सघोष या फिर महाप्राण कहलाता है। प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा व्यंजन महाप्राण कहलाता है। निम्नलिखित में से कौन सा व्यंजन अघोष है ये बताना है। ग, त, ज या फिर ढ। इसका सही उत्तर है त।
ओके, घोष और अघोष के कौन-कौन से पार्ट हैं जो घोष में आते हैं, कौन से अघोष में आते हैं, ये याद रखना है। अगर आपको ज़रा सा भी कंफ्यूजन है इस क्लास में तो आप सबसे पहले थ्योरी ज़रूर कंप्लीट कीजिए, पूरा पाठ पढ़िए, उसके बाद प्रश्नों को मेरे साथ ज़रूर पढ़िए। अब जो हम प्रश्न देखने वाले हैं वो किसी न किसी एग्ज़ाम में पूछे गए हैं, तो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और उनको उसी तरह आप ध्यानपूर्वक देखिए। जैसे पहला प्रश्न है, लिपि चिन्हों के क्रमबद्ध समूह को क्या कहते हैं? अक्षर कहते हैं, वर्ण कहते हैं, वर्ण समूह कहते हैं या फिर वर्णमाला कहते हैं। तो लिपि चिन्हों के क्रमबद्ध समूह को क्या कहते हैं? वर्णमाला कहते हैं। कौन सा अमानक वर्ण है? ख, ध, झ या फिर भा। इसमें से जो झ है ना वो अमानक वर्ण है। वर्ण किसे कहते हैं? यह भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है। यह ऑप्शन बी कह रहा है यह भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है। माफ़ कीजिएगा, पहले ऑप्शन में कहा गया है भाषा की सबसे बड़ी इकाई होती है और दूसरे में दिया गया है यह भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है। सी ऑप्शन दिया गया इसे खंड हो सकते हैं या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तीसरे का सही उत्तर हो जाएगा या सही या सबसे छोटी इकाई होती है भाषा की वर्ण। लेखन के आधार पर वर्णों की संख्या कितनी है? 44 है, 55 है, 48 है या 52 है। अभी हम लोगों ने उच्चारण के आधार पर पढ़ा था, 45 थे। अब हमें बताना है कि लेखन के आधार पर कितने हैं और इसका सही उत्तर है 52। कितना हो जाएगा? 52। अगला प्रश्न है, हिंदी में मूलतः कितने वर्ण हैं? 52 हैं, 50 हैं, 40 हैं या फिर 55 हैं। इनमें से हमें सही उत्तर देना है। इसका सही उत्तर हो जाएगा 52। कितने हैं? 52 हैं। अगला प्रश्न है, संयुक्त को छोड़कर हिंदी में मूल वर्णों की संख्या है। संयुक्त वर्ण अगर छोड़ दिए जाए, उन्हें छोड़कर कितने बचेंगे? तो आपको तो पहले यही पता होना चाहिए कि संयुक्त वर्ण हैं कौन-कौन से, है ना, उनको छोड़ करके पूछा गया है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 48 होंगे, सी ऑप्शन। हिंदी में व्यंजन वर्णों की संख्या है 28 है, 30 है, 32 है या फिर 35 है और इसका सही उत्तर है 35 है, डी ऑप्शन। हिंदी में ध्वनियाँ कितने प्रकार की होती हैं? दो प्रकार की, चार प्रकार की, छः प्रकार की या फिर आठ प्रकार की। हिंदी में ध्वनियाँ दो प्रकार की होती हैं। स्वर कहते हैं किन्हें कहते हैं? जिनका उच्चारण लघु और गुरु में होता है या फिर जिनका उच्चारण बिना अवरोध अथवा विघ्न बाधा के होता है। सी ऑप्शन है जिनका उच्चारण स्वरों की सहायता से होता है या फिर डी ऑप्शन है जिनका उच्चारण नाक और मुंह से होता है। देखिए, स्वर वे होते हैं जिनका उच्चारण बिना अवरोध अथवा बिना विघ्न बाधा के होता है।
अगला प्रश्न, हिंदी भाषा में वे कौन सी ध्वनियाँ हैं जो स्वतंत्र रूप से बोली या लिखी जाती हैं? ए ऑप्शन स्वर है, बी ऑप्शन व्यंजन है, सी ऑप्शन वर्ण है या फिर डी ऑप्शन अक्षर है। हिंदी भाषा में वे कौन सी ध्वनियाँ हैं जो स्वतंत्र रूप से बोली या फिर लिखी जाती हैं? वो कहलाते हैं स्वर। अगला प्रश्न है, भाषा विज्ञान की दृष्टि से उ किस प्रकार का स्वर है? अग्र संवृत है, अग्र विवृत है, पश्च संवृत है या पश्च विवृत है? इसका सही उत्तर हो जाएगा। सबसे पहले तो याद रखिए संवृत, विवृत और ये सब क्या है। मैं क्लास करा चुकी हूँ इसीलिए आपको बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ, सिर्फ प्रश्न करा रही हूँ। अगर आपको ज़रा सी भी इसमें सॉल्व करने में दिक्कत आ रही है तो आप पहले क्लास ज़रूर कर लीजिएगा, उसके बाद ही प्रश्नों को हल कीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अग्र संवृत है। वो क्या है? अग्र संवृत है। ए स्वर का प्रकार है, कैसा है? ह्रस्व स्वर है, दीर्घ स्वर है, मूल स्वर है या फिर संयुक्त स्वर है। और इसका सही उत्तर है ये मूल स्वर है। ठीक है, लेकिन उसके साथ साथ क्या है? ए, ए एक प्रकार से संयुक्त स्वर है। कैसे? ए बना है अ प्लस ई से, तो क्या हो जाएगा? ए संयुक्त स्वर है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन, संयुक्त स्वर है। अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा में ह्रस्व स्वरों की संख्या कितनी है? ग्यारह है, चार है, तीन है या फिर दो है। इसमें बताना है हिंदी भाषा में ह्रस्व स्वरों की संख्या कितनी है। चार हैं। कौन कौन से? अ, ई, उ और री। ठीक है, अगला प्रश्न है, प्लुत स्वर कौन सा होता है? ओम, औम, ओम या फिर ओम दिया हुआ है। और इसका सही उत्तर है ए। प्लुत स्वर में क्या होता है? जिनके उच्चारण में लंबा समय लगता है, ज़्यादा समय लगता है दीर्घ वाले से भी। मात्रा के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होंगे? दो प्रकार के, तीन प्रकार के, चार प्रकार के या फिर पांच प्रकार के। तो मात्रा के आधार पर कैसे होंगे? तीन प्रकार के। ठीक है, जिह्वा के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, तीन प्रकार के, चार प्रकार के या फिर छः प्रकार के। जिह्वा के आधार पर तीन प्रकार के, अग्र स्वर, मध्य स्वर और पश्च स्वर। निम्नलिखित में से कौन सा अग्र स्वर नहीं है? अ, ई, ए और ए में से पूछा गया है, तो जो अ है वो अग्रस्वर नहीं है, बाकी सारे क्या हैं? अग्रस्वर हैं। नेक्स्ट है, हिंदी में स्वरों के कितने प्रकार हैं?
एक प्रकार का है, दो, तीन या फिर चार प्रकार। तो हिंदी में स्वर कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के। सी ऑप्शन करेक्ट होगा। कौन कौन से? मूल स्वर जो कि होते हैं, दूसरे जैसे कि दीर्घ स्वर हो गए, मूल में क्या ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर अलग अलग हो गए, और प्लुत स्वर। हिंदी वर्णमाला में अंग और अहा क्या है? स्वर, व्यंजन, आयोगवाह या फिर संयुक्ताक्षर। तो अंग और अहा को आयोगवाह बोलते हैं। जिनके उच्चारण में दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है वे क्या कहलाते हैं? मूल स्वर, प्लुत स्वर, संयुक्त स्वर या फिर आयोगवाह। इसका सही उत्तर हो जाएगा प्लुत स्वर। निम्नलिखित में से कौन से स्वर नहीं है? अ, उ, ए और इया, इनमें से बताना है। तो इसका तो आंसर आप सभी लोग को बहुत आसानी से पता होगा, वर्णमाला तो याद ही कर लीजिए। तो इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। इया नहीं है, अ, उ, ए सारे स्वर हैं। अगला प्रश्न है, उच्चारण के समय जीभ की स्थिति के अनुसार स्वरों के भेद किए गए हैं और ये कितने प्रकार के हैं? दो हैं, तीन हैं, पाँच हैं या फिर सात हैं। तो याद रखिए इसका सही उत्तर है तीन। भिन्न भिन्न स्वरों के मेल से जो स्वर उत्पन्न होते हैं उसे संयुक्त स्वर कहते हैं, दीर्घ कहते हैं, संधि स्वर कहते हैं या फिर मूल स्वर कहते हैं और ये कहलाते हैं संयुक्त स्वर। स्वर किसका भेद है? संधि, समास, वर्ण या फिर लिंग। स्वर किसका भेद है ये पूछा गया है और इसका सही उत्तर है वर्ण। समास, संधि, लिंग तो हो ही नहीं सकता। पच्चीसवां प्रश्न है, किस शब्द में री स्वर नहीं है? री नहीं है पूछा गया है। कृपा में नहीं है, कृष्ण में नहीं है, दृष्टि में नहीं है या फिर रिवाज में नहीं है। तो याद रखिए किसमें नहीं है? रिवाज में। बाकी सब में देखिए री लगा हुआ है। आयोगवाह कहा जाता है महाप्राण को, अनुस्वार एवं विसर्ग को, संयुक्त व्यंजन को या फिर अल्प प्राण को। इसका सही उत्तर देना है और अनुस्वार और विसर्ग जो होते हैं उन्हें आयोगवाह कहा जाता है, जैसे अंग और हा को। ये क्या है? आयोगवाह कहलाते हैं। ए तथा ए वर्ण कहलाते हैं, ओष्ठ कहलाते हैं, मूर्धन्य कहलाते हैं, कंठ तालव्य या फिर नासिक कहलाते हैं। इसका सही उत्तर हो जाएगा सी, कंठ तालव्य। नेक्स्ट है, वे ध्वनियाँ जो स्वरों की सहायता के बिना उच्चारित नहीं हो सकती वो क्या कहलाती हैं? स्वर, शब्द, व्यंजन या फिर संयुक्ताक्षर। इनमें से बताना है जो बिना स्वरों की सहायता से उच्चारित नहीं हो सकती उन्हें कहते हैं व्यंजन। सी ऑप्शन करेक्ट होगा। निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण अंतस्थ नहीं है? या, ह, र या फिर व। इनमें से बताना है कौन सा अंतस्थ नहीं है। देखिए या, र, ल, व ये सारे हैं, तो कौन सा बचा? ह। उच्चारण स्थान की दृष्टि से कौन सा विकल्प शुद्ध है? सा को बोला है दंत्य है, शा बोला है मूर्धन्य है, ये वाला सा जो षटकोण वाला वो तालव्य है और चा दिया गया है कंठ्य है। इनमें से बताना है कौन सा सही नहीं है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ए ऑप्शन सा दंत नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन अशुद्ध है? ए ऑप्शन दिया गया हिंदी में ज्ञा का उच्चारण परंपरा से भिन्न हो गया है। नेक्स्ट है, दो महाप्राण व्यंजनों का उच्चारण एक साथ हो सकता है। सी ऑप्शन है, विसर्ग कंठ वर्ण होता है, या फिर डी है, क्ष संयुक्त व्यंजन है। इनमें से अशुद्ध बताना है, अर्थात एक गलत है, बाकी उसके अलावा सारे क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। देखिए, दो महाप्राण व्यंजनों का उच्चारण एक साथ हो सकता है, ये गलत दिया गया, बाकी सारे सही हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सही है? अनुस्वार पूर्ण अनुस्वासिक अनुनासिक ध्वनि है, वर्ग का पंचमाक्षर अनुनासिक होता है और अनुनासिक के उच्चारण के दौरान नाक से बहुत कम सांस निकलती है और मुंह से ज़्यादा निकलती है। ये तीन तरह के स्टेटमेंट दिए गए हैं और इन तीनों स्टेटमेंट से मैं बताना है कौन सा सही होगा। केवल तीसरा सही है, केवल पहला सही है, या फिर एक और दो सही है, या फिर तीनों सही हैं, ये हमें बताना है। तो देखिए, पहला और दूसरा सही है, तीसरा गलत दिया गया है स्टेटमेंट। दांत और जीभ के स्पर्श से बोले जाने वाले वर्ण क्या कहलाते हैं? मूर्धन्य, कंठोष्ठ, दंतोष्ठ या फिर दंत्य। और इसमें याद रखिए, जो दांत और जीभ दोनों का स्पर्श होगा, मतलब जीभ दांत से स्पर्श करेगी, उन्हें तो दंत बोलते हैं। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट बताना है, निम्नलिखित ध्वनियों की निर्दिष्ट विशेषताओं में कौन सा अशुद्ध है? चा तालव्य है, साथ में महाप्राण है। बा में दिया गया है, बी में दिया गया माँ ओष्ठ है और सघोष है। सी ऑप्शन है ता अल्प प्राण है और दंत है। डी दिया गया खा महाप्राण है और कंठ है। इसका सही उत्तर हो जाएगा, याद रखिए पहला मतलब इसमें गलत दिया गया है, तालव्य महाप्राण गलत दिया गया है। उच्चारण की दृष्टि से संबल ध्वनि का कौन सा वर्गीकरण है? संपृक्त ध्वनि है, युग्मक ध्वनि है, या फिर संयुक्त ध्वनि है, या फिर द्विध्वनि है। इसमें याद रखिए क्या है, संपृक्त ध्वनि है। सा वर्ण के बारे में अब पूछा गया है, बताना है केवल हिंदी शब्दों में ये आता है या केवल अवधी शब्दों में आता है, केवल संकर शब्दों में आता है, या फिर केवल संस्कृत शब्दों में आता है। तो सा आप देखेंगे संस्कृत शब्दों में आता है, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, ना वर्ण का उच्चारण स्थान बताना है। ना आप उच्चारण करिए तो भी आपको काफ़ी चीज़ें याद आ जाएंगी। मूर्धा मूर्धा है, दंत है, नासिका है, या फिर दंत और नासिका है। देखिए ना याद रखिए दंत से उच्चारित होता है और नासिक व्यंजन भी है। अब बताना है च छ ज झ ञ, जो चा वर्ग है इसका उच्चारण स्थान बताना है। ओष्ठ है, दंत है, तालु है या मूर्धा है। तो याद रखिए जो चा वर्ग का व्यंजन, जो व्यंजन होते हैं वो सारे क्या होते हैं, तालव्य कहलाते हैं, तालु से बोले जाते हैं, तालु से उच्चारित होते हैं। अगला प्रश्न है, प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा वर्ण क्या कहलाता है?
महाप्राण व्यंजन, अल्प प्राण व्यंजन, उत्क्षिप्त व्यंजन या फिर अनुनासिक व्यंजन। तो याद रखिए दूसरा और चौथा महाप्राण, मतलब जो सम होते हैं वो होते हैं महाप्राण। बचा कौन? पहला, तीसरा और पांचवा। ये क्या है? अल्प प्राण है। कौन से हैं? अल्प प्राण है। तो महाप्राण कौन से? दूसरा और चौथा। अगला प्रश्न है, चा वर्ग का उच्चारण मुंह के किस भाग से होता है? ठीक है, चा वर्ग का पूछा गया है, कंठ, मूर्धा, ओष्ठ या फिर तालु। तो याद रखिए चा क्या है? चा वर्ग अभी हम लोगों ने पढ़ा क्या है, तालु से उच्चारित होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वर्णों में से पंचम अक्षर है। घ है, त है, प है और म है। कितना इजी प्रश्न आप लोग से पूछा गया है और सही उत्तर हो जाएगा म। कौन सा? म। पा नहीं है, ये तो प्रथम वर्ग का है। ता भी है प्रथम वर्ग का, घ है तीसरे वर्ग का, तो ये तो तीनों नहीं होंगे ना, बचा कौन सा? पता भी होना चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त व्यंजन है? स है, ला है, धा है या फिर ज्ञा है? इसका सही उत्तर दीजिए, इसका हो जाएगा ज्ञा। निम्नलिखित में से महाप्राण व्यंजन कौन सा है? अभी मैंने आपको महाप्राण और अल्प प्राण सिखाए हैं। क, च, ट, त, प। महाप्राण कौन सा था? दूसरा और चौथा। ये तो याद ही होगा, तो आप इसमें मिला लीजिए। दूसरा ऑप्शन दिया गया ख, छ, ठ, थ, फ, या फिर तीसरा ऑप्शन है ग, ज, ड, द, ब, या फिर लास्ट है य, र, ल, व। तो सबसे पहले जो थर्ड फोर्थ ऑप्शन है डी, ये तो अंतस्थ व्यंजन है, पहले ही हटा लीजिए। तो चौथा ऑप्शन तो एलिमिनेट हो गया। अब बचे कौन से तीन ऑप्शन। अब इनमें से देखिए पहला, देखिए पहले वाले ऑप्शन में का आ गया, पहला, पहले वर्ग का, तो ये पहले ही काट दीजिए। दूसरे में चेक करते हैं, ख है, चलो ठीक है, सेकंड वर्ग का है, च छ, छ भी दूसरे का है, फिर देखिए ट ठ ये भी दूसरा है, त थ ये भी दूसरा है, और प फ, देखिए सब दूसरे वर्ग के हैं। तो ऑप्शन कौन सा है? ये सही है। दूसरे में देखिए यहाँ पे गा आ गया, तीसरा पहले ही काट दीजिए, तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? दूसरा। ऐसे करके आप उत्तर निकाल सकते हैं, यहाँ पर ऑप्शन भी करेक्ट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से दंतोष्ठ ध्वनियाँ हैं, कौन कौन सी हैं? या र है, ला वा है, प फा वा, पा फा है और व और फ है। इनमें से बताना है दंत और ओष्ठ। देखिए दंतोष्ठ होते क्या हैं, इनको सबसे पहले याद कीजिए। दंतोष्ठ का मतलब है जिनके उच्चारण में दांत और ओष्ठ दोनों से उच्चारण होता हो, तो वहाँ पर क्या हो जाएंगे? दंतोष्ठ। तो या र अंतस्थ हैं, नहीं होंगे। ला वा में ला क्या है? ला भी नहीं होगा, लुंठित वाला है, ला और वा भी नहीं है। पा फा दोनों ओष्ठ हैं, ये भी नहीं है। व और फा, ये कौन सा वाला? फा वाला नहीं है जो कि ओष्ठ से बोला जाता है। यहाँ पे देखिए नुक्ता लगा हुआ है, ये है फा जिसमें दंतोष्ठ वाला आएगा, तो डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा में स्पर्श व्यंजनों की संख्या बतानी है, कितनी है? बाईस है, तेईस है, चौबीस है या फिर पच्चीस है? और इसका सही उत्तर क्या होगा? डी। पच्चीस कैसे है? का वर्ग में पाँच, क ख ग घ ङ है ना, चा वर्ग च छ ज झ टा वर्ग भी आ जाएगा ट ठ ड ढ क ख ग घ ङ च छ ज झ ट ठ ड ढ, एक मिनट, हम्म, फिर क्या करिए, ता वाला वर्ग और तथा द ध न और प फ ब भ म, तो कितने हो गए? पाँच ये, पाँच ये, पाँच ये, पाँच ये, पाँच ये, कितने हो गए टोटल? पच्चीस हो गए। ये सारे क्या हैं? स्पर्श व्यंजन है और सभी मैं पढ़ा चुकी हूँ एक एक करके। अगला प्रश्न है, निम्न में से वर्ट्स व्यंजन कौन सा है? न है, त है, सा है या फिर हा है? इनमें से बताना है कौन सा है वर्ट्स व्यंजन है, वर्ट्स। तो इसमें जो न है ये क्या है? वर्ट्स कहलाता है, वर्ट्स व्यंजन। देखिए इसलिए बहुत डिटेल में नहीं समझा रही हूँ क्योंकि ऑलरेडी चैप्टर मैंने बहुत डिटेल में पढ़ाया हुआ, आप लोग को एक एक चीज़ समझाई हुई है अच्छे से। अगर फिर भी दिक्कत है तो आप एक बार चैप्टर ज़रूर पढ़िए। अगला प्रश्न है, स्वर रहित रा का प्रयोग हुआ है। जो रा है स्वर रहित है। ट्रक, देखो रा का एक उच्चारण किसमें होता है? री, स्वर में भी होता है व्यंजन में भी होता है। यहाँ पर पूछा गया स्वर रहित होना चाहिए, तो ट्रक में है, पुनर्निर्माण में है, त्राटक में है या फिर शत्रु में है? इनमें सही उत्तर बताना है किसमें स्वर का नहीं है, तो वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, पुनर्निर्माण में। क्या हुआ है? स्वर रहित राग का प्रयोग हुआ है। निम्न में से अल्प प्राण वर्ण कौन सा है? अ आ है, क गा है, या ध है या फिर फा भा है। अभी हम लोगों ने महाप्राण और अल्प प्राण पढ़े थे, उनमें से हमें बताना है, किंतु यहाँ पर स्वर भी यूज़ हुए हैं तो याद रखना है। क और गा मतलब पहला वर्ग, तीसरा वर्ग और पांचवा होता है, तो पहला और तीसरा इसमें आ गया। बाकी देख लेते, ये तो होगा ही नहीं, यह अंतस्थ है, फा भा तो ये दूसरा है तो महाप्राण हो जाएगा, ये भी नहीं होगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी बात गलत है? धा सघोष महाप्राण दंत है। बी ऑप्शन दिया गया बा सघोष ओष्ठ महाप्राण है। सी ऑप्शन दिया गया च अघोष तालव्य अल्प प्राण है और डी ऑप्शन दिया गया खा कंठ महाप्राण अघोष है। इनमें से हमें सही उत्तर बताना है कौन सा होगा। तो याद रखिए बा जो है वो सघोष है, ओष्ठ भी है और महाप्राण है। क्यों? क्योंकि महाप्राण होगा तो सेकंड नंबर पे आएगा, सेकंड वर्ग का। बाकी आप मैच कर लीजिए, मैंने सही उत्तर आपको बता दिया है। जिनके उच्चारण में स्वर तंत्रियों में कंपन ना हो वो क्या कहलाते हैं? घोष, महाप्राण, अघोष या फिर अल्पप्राण। आपको बताना है इनमें से कौन सा उत्तर सही है। तो जब स्वर तंत्र में कंपन हो तो घोष अर्थात सघोष, जब ना हो तो अघोष।
प्रसन्नता में कवि, माफ़ कीजिएगा, प्रसन्नता में कौन सी ध्वनि है? संयुक्त ध्वनि है, संपृक्त है, युग्मक है या फिर इनमें से कोई नहीं है। प्रसन्नता में पूछा गया ना क्या है? दो बार उच्चारित हो, दो बार, एक बार आधा ना है और फिर पूरा है। इसका सही उत्तर है ये युग्मक ध्वनि है, सी ऑप्शन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी महाप्राण ध्वनि नहीं है? महाप्राण नहीं है पूछा गया है, क, घ, झ और या में से, इनमें से बताना है कौन सा सही होगा। तो इनमें महाप्राण का नहीं है। अघोष वर्ण कौन सा है? अ है, जा है, हा है या फिर सा है। याद रखिए अघोष में कौन सा आएगा? आ आएगा। अघोष में कौन हो जाएगा? आ। जा, हा, सा नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा उत्क्षिप्त व्यंजन है? सा सा सा, ये वाला सा, या फिर या, रा, ला, छात्र या ढा और ढा। याद रखिए ये है ऊष्म, ये है अंतस्थ, ये है संयुक्त, बचे कौन? ये है उत्क्षिप्त, ढा और ढा। पचपनवा प्रश्न है, उत्क्षिप्त ध्वनि का प्रयोग हुआ है, किसमें हुआ है? आरजू में, खसरा में, पढ़ाई में, जफर में। तो याद रखिए बहुत इजी सा प्रश्न है और इसमें हो जाएगा पढ़ाई। ज्ञा वर्ण किन वर्णों के संयोग से बना है? जा प्लस या, जा और या, या ये जा आधा या है या फिर आधा जा आधा या। इनमें से बताना है ज्ञा किसके मेल से बना हुआ और इसका सही उत्तर हो जाएगा आधा जा और या से। ये है सही, देख लीजिएगा। फिर है क्ष त्र ज्ञा की गणना स्वतंत्र वर्णों में नहीं होती क्योंकि ये संयुक्त व्यंजन है या इनका प्रयोग केवल तत्सम शब्दों में ही होता है, या ये व्यंजन अर्धस्वर माने गए हैं या फिर ये पूर्णतः स्वतंत्र व्यंजन है। अब इनमें से बताना है कौन सा उत्तर सही है। तो छात्र ज्ञा ये क्या है? संयुक्त व्यंजन है। अगला प्रश्न है क, ग, ज, फ, इनमें जिनमें भी नुक्ता लगा हुआ है इनमें बताना है ये किसकी ध्वनियाँ संस्कृत की हैं, अरबी फारसी की हैं, अंग्रेजी की हैं या फिर दक्षिणी भाषाओं की हैं। तो याद रखिए अरबी और फारसी हैं ये। फा पूछा गया व्यंजन है कैसा है, ऊष्म है, दंतोष्ठ है, महाप्राण है या फिर ये सारे हैं, इनमें से बताना है। तो याद रखिए फा क्या है, महाप्राण है। हिंदी सब क्यों फा और फा का उच्चारण स्थान एक ही पे है, सेकंड नंबर पे आता है ना। हिंदी शब्दकोश मेंक्षा का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? का, छ, त्र या फिर ज्ञा, इनमें से बताना है किसके। तो का के क्रम में आता हैक्षा, क्योंकि का से ही मिलकर के का और सा मिलकर के बनाते हैं। शब्दकोश में श्रद्धा शब्द किस शब्द के पहले आएगा? शासन, शौर्य, और फिर है श्याम, उसके बाद है श्रमिक। हाँ, इनमें से बताना है किससे पहले आएगा। तो श्रद्धा आएगा श्रमिक के पहले, बाकी इन सब के बाद आएगा, श्रमिक से पहले आएगा। तो यहाँ तक हमने कौन से देखे हैं? वर्णमाला से रिलेटेड प्रश्न देखे हैं। अब हम पढ़ेंगे वर्तनी से संबंधित प्रश्न। इसमें पहला ही प्रश्न है, बताना है शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है। घनिष्ठ कैसे लिखा जाएगा? घनिष्ठ, घनिष्ठ या फिर घनिष्ठ या फिर घनिष्ठ। घनिष्ठ, इनमें से आपको सही बताना है। शुद्ध वर्तनी का होता है घनिष्ठ। अगला प्रश्न भी है, इसमें शुद्ध बताना है किसका? पैतृक का। पैतृक है या पैतृक है या पैतृक है या फिर पैतृक है। और इसका भी सही उत्तर क्या हो जाएगा? सी। सही रूप बताना है, ऐतिहासिक लिखा जाता है, ऐतिहासिक होता है, ऐतिहासिक होता है या फिर ऐतिहासिक। तो तीसरे का सही उत्तर है ऐतिहासिक। इनके आप लोग ऑप्शन लिखते चलिए अपनी कॉपी में, फिर आपको पता चल जाएगा। जैसे मैं उच्चारित कर रही हूँ तो सबको आप पहले लिखिए और ऑप्शन अपना बताइए कौन सा सही है। चौथा प्रश्न है, इसमें देखिए प्रतिनिधि को कैसे लिखा जाता है वो बताना है। पहले ऑप्शन में प्रतिनिधि लिखा हुआ है, दूसरे ऑप्शन में प्रतिनिधि लिखा है, तीसरे ऑप्शन में प्रतिनिधि और लास्ट ऑप्शन में भी प्रतिनिधि है। बस यहाँ पे डिफरेंस क्या है, ई की मात्रा का। चारों को बहुत ढंग से देखिए और सही उत्तर की पहचान करेंगे तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अब हमें दिए गए पाँच से छः तक प्रश्न, सब में चार चार वर्तनी दी गई है और केवल एक ही शुद्ध है और उसको बताना है। सब में हमें शुद्ध वर्तनी ही अभी चयनित करनी है। तो अभिव्यक्ति के लिए पूछा गया है तो पहला है अभि, अभि में ये भा पर बड़ी की मात्रा अभिव्यक्ति है या फिर अभिव्यक्ति, ये वाला अभिव्यक्ति या फिर अभिव्यक्ति, इनमें से सही उत्तर का चयन करना है। ऑप्शन बी करेक्ट है। छठा वाला देखिए, अवशिष्ट, अवशिष्ट या अवशिष्ट या फिर अवशिष्ट। इनमें से देखिए उच्चारण भी अलग-अलग तरीके से होगा और लिखा भी दूसरे तरीके से ही गया है और इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? अवशिष्ट। कौन सा शब्द सही है बताना है। पूजनीय है, पूजनीय होता है, पूजनीय होता है या फिर पूजनीय होता है। सारे देखिए प्रश्न और उसका सही उत्तर बताइए। ऑप्शन बी होगा पूजनीय होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसकी वर्तनी शुद्ध है? प्रार्थ्य की, चरण की, पूजनीय की या फिर अनुगृहीत की। इनमें से बताना है कौन सा एक सही है, अर्थात तीन गलत हैं, इन तीनों में से देख के बताना है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो होगा अनुगृहीत का। अनुग्रहीत, पूजनीय नहीं होता, पूजनीय होता है। क्या होता है? पूजनीय। अभी हम लोगों ने ऊपर देखा। बाकी चरण नहीं चरण होगा और ये प्रार्थ, प्रार्थ होता है, प्रार्थ।
अगले प्रश्न की सही वर्तनी बतानी है। उपरोक्त, उपर्युक्त, उपरियुक्त या फिर ऊपरीयुक्त। इनमें से सही उत्तर देखेंगे तो उपर्युक्त सही होगा। औदार्य की तरह व्यवहार शब्द का कौन सा शब्द ठीक है? व्यवहार्य होगा, व्यावहार्य होगा, व्यवहारी या फिर व्यावहारिक। इसका सही होता होगा ऑप्शन बी, व्यावहार्य। निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी गलत है? अनंग की, परिहास की, व्यंग की या फिर हास्य की। इनमें से बताना है किसकी वर्तनी गलत है। तो यहाँ पर व्यंग की गलत है तो क्या होगा? व्यंग्य होता है, व्यंग्य। बारहवें प्रश्न में वार्तनिक दृष्टि से अशुद्ध विकल्प चुनना है। दुरावस्था, मातृभक्त, मनःकामना या फिर अंतर्धान। इनमें से बताना है कौन सा गलत है। तो यहाँ पर दुरावस्था गलत है। अगले प्रश्न में शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है, सुषुप्त, दृष्टा, रचयिता या फिर सृष्टा में से। तो तेरहवें का प्रश्न, इसमें शुद्ध वर्तनी दृष्टा का। सुषुप्त गलत लिखा है, रचयिता गलत है और सृष्टा भी गलत लिखा है। इसमें आप ध्यान दीजिए तो ऑप्शन डी भी करेक्ट लिखा हुआ है। देखिए सृष्टा भी सही है, दृष्टा भी सही लिखा हुआ है। गलत क्या लिखे हुए हैं? सुषुप्त। सुषुप्त कैसे लिखेंगे? और रचयिता में ई नहीं आएगा, ऐसे लिखा जाता है रचयिता। तो सृष्टा और दृष्टा दोनों सही हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध बताना है। जैसे कि अनधिकार दिया गया है, कवित्री में बताना है, उसके बाद पुरस्कार में बताना है और डी ऑप्शन दिया गया है संन्यास। इनमें से बताना है कौन सा ऑप्शन है जो कि हमें अशुद्ध दिया गया है इन चारों ऑप्शंस में से। इसका सही उत्तर हो जाएगा अनधिकार सही है, कवित्री सही है, पुरस्कार सही, संन्यास गलत है। अगले प्रश्न में बताना है व्याकरण की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध है? विरहणी, गृहिणी, विभीषण या फिर जगत गुरु में से। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा विरहणी, गलत लिखा हुआ है, विरहणी होता है। बाकी गृहिणी, विभीषण, जगत गुरु सही लिखे हुए हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द युग्म सही है? बारात बसंत, बारात वसंत या फिर बारात वसंत या फिर बारात बसंत। इनमें से सही होगा बारात होता है और वसंत होता है। अगले प्रश्न में बताना है कवयित्री कैसे लिखा जाता है।
सत्रहवां प्रश्न है और इसका सही उत्तर हो जाएगा ए। कवित्री लिखना ऐसे लिखा जाता है, ना कि ये ऑप्शंस। ओके, अगला प्रश्न है अठारहवां, इसमें शुश्रूषा कैसे लिखा जाता है और कैसे उच्चारित किया जाता है वो बताना है। शुश्रूषा होता है या शुश्रूषा होता है, शुश्रूषा या फिर शुश्रूषा। याद रखिए इसका सही होगा उच्चारण और लिखा कैसे जाएगा, शुश्रूषा। उन्नीसवां प्रश्न है, दुर्निवार या दुर्निवार या दुहनिवार या दुर्निवार, इनमें से बताना है कैसे लिखा जाता है। दुर्निवार होता है, ऑप्शन डी करेक्ट है। अब अगले प्रश्न में बताना है कौन सा अशुद्ध है। बीस और इक्कीस में अन्यथा, विशेषता, सामान्यतः या फिर परिणामतः। अन्यथा इसमें गलत दिया गया, अशुद्ध है। अन्यथा होता है, अह की मात्रा जो विसर्ग लगा हुआ है वो नहीं लगेगा। अगला प्रश्न है भाग्याधीन, भामनी, भावना या भारोत्तोलन, इनमें से बताना है कौन सा अशुद्ध है। तो इसमें याद रखिए भामनी गलत लिखा हुआ है, भाग्याधीन, भावना, भारोत्तोलन सही है। अगला प्रश्न है पंचांग शब्द में उच्चारित ध्वनियों का लेखन निम्नलिखित में से किस में हुआ है। ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से बताना है पंचांग कैसे लिखा जाएगा। ओके, इसमें देखिए पंचांग ये सही उच्चारण है, बी ऑप्शन। तेईसवां प्रश्न है शुद्ध शुद्ध शब्द बताना है, क्लेश कैसे लिखा जाता है, क्लेश, क्लेश कौन सा सा लगेगा, सिंपल सी बात ये है और इसमें पूछा गया इसमें होगा क्लेश। शुद्ध वर्तनी का चयन करना है, अनु आनुषंगिक होता है, आनुषंगिक, अनुषंगिक या फिर आनुषंगिक होता है और इस चौबीसवें का सही उत्तर हो जाएगा आनुषंगिक। आनुषंगिक सा कौन सा लगेगा, षटकोण वाला। अब जो ऑप्शंस दिए गए हैं इन प्रश्नों में 25 से 27 तक, इनमें शुद्ध शब्द का चयन करना है। पच्चीसवां है अहुन्य, अक्षुण्य, अक्षुण्ण या फिर अक्षुण्ण, इनमें से बताना है कौन सा सही होगा। तो पच्चीसवें का सी ऑप्शन करेक्ट है, अक्षुण्ण होता है। अंताक्षरी, अंत्याक्षरी, अंत अक्षरी या फिर अंताक्षरी, इनमें से बताना है कौन सा सही है। अंत्याक्षरी होता है। बहुत से लोग डी और बी में भले कंफ्यूज हो जाएं, इसका सही उत्तर क्या होगा, बी। अगला प्रश्न है सुषमा कैसे लिखा जाता है, उसको बताना है और सभी लोग याद रखिए सुषमा लिखने के लिए बीच में सा षटकोण वाला होगा। और वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द बताना है हमें अब अट्ठाईसवें में कौन से शुद्ध हैं, इच्छा, आह्वान, श्रृंगार या फिर प्रत्यूष, इनमें से सही उत्तर बताना है हमें चारों ऑप्शन में से। और इसमें सही क्या है, श्रृंगार, श्रृंगार होगा। इच्छा नहीं इच्छा होता है, आवाहन होता है और प्रत्यूष गलत है, सा गलत बना है। अगला प्रश्न है, अधोलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है रचयिता, अनुग्रहित, आहार या फिर सृष्टा। तो कौन सा ऑप्शन सही है? फिर से इस प्रश्न में मिस्टेक है, देखिए सृष्टा सही लिखा हुआ है, खुद ही गलत दे रहे हैं, रचयिता सही है, ठीक है, दोनों ऑप्शन सही होंगे। अगला प्रश्न है, वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द है सदुपदेश, तदोपरांत, वाल्मीकि या फिर अकिंचन। इनमें से अशुद्ध कौन सा है? तदोपरांत। ये क्या है? गलत है, तदुपरांत होता है। सदुपदेश और अकिंचन वाल्मीकि सही दिया हुआ है। अगले प्रश्न में बताना है शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? दर्शनाभिलाषी कैसे लिखा जाएगा? सा में केवल डिफरेंस दिया गया है और बताना है कौन सा उत्तर इनमें से सही है। चारों ऑप्शन ठीक ठाक देख लीजिए अच्छे से, फिर बताइए उत्तर। और इसका सही होगा बी ऑप्शन, दर्शनाभिलाषी। शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है अतिशयोक्ति, अतिशयोक्ति, अतिशयोक्ति या फिर अतिशयोक्ति। पूरे सही से ऑप्शन देखिए और इसका सही हो जाएगा ऑप्शन बी, अतिशयोक्ति। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द नहीं है, शुद्ध बताना है। कौन से वाले में? व्यंग्य, अंगुल, उपयुक्त या फिर आध्यात्म। इनमें से कौन सा अशुद्ध है ये बताना है और अध्यात्म होगा, आध्यात्म नहीं है। चौंतीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? छियालीस, छियालीस, छियालीस या फिर छियालीस। चौंतीसवें का सही आंसर हो जाएगा छियालीस। शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। आशीर्वाद, आशीर्वाद कैसे लिखा जाएगा यहाँ पर ये पूछा गया और आशीर्वाद लिखने का तरीका ये है। गगनचुंबी के लिए कौन सा सही उच्चारण है वो बताना है। गगनचुंबी, गगनचुंबी या गगनचुंबी या फिर गगनचुंबी। सही उत्तर बताना है छत्तीसवें का देखिए और डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट कीजिए। अगला प्रश्न है, सही वर्तनी वाले शब्द इसमें भी बताना है। प्रतिवर्ष कैसे लिखा जाता है? प्रतिवर्ष, प्रतिवर्ष, प्रतिवर्ष या फिर प्रतिवर्ष। सही देखेंगे क्या हो जाएगा, प्रतिवर्ष। बी ऑप्शन वर्तनी से उज्जवल बताना है। उज्जवल तो बहुत ही बार पूछा गया है, जितनी बार पूछा जाए उतनी बार कम है, तब भी बच्चों से गलती होती है। और उज्जवल में क्या है, दो बार आधा जा लगेगा। उज्जवल लिखने का तरीका ये है। शुद्ध वर्तनी बतानी है। ललायित कैसे लिखा जाता है? ललायित के लिए ऑप्शन देखिए, Option A, option B, option C, D में से बताइए सही उत्तर और इसका सही हो जाएगा लालायित, ऑप्शन बी। चालीसवां प्रश्न है, शुद्ध वर्तनी का चयन करना है। ऋषि, ऋषि लिखने का सही तरीका बताना, ऋषि, ऋषि या फिर ऋषि, ऋषि, मतलब सिर्फ उच्चारण, उच्चारण से तो लगभग सेम ही लगता है, लेखन विधि में थोड़ा दिक्कत आती है और इसका सही उत्तर हो जाएगा ए ऑप्शन ऋषि। निम्नलिखित में से शुद्ध रूप बताना है, अंजलि, कालिदास, श्राप और अहल्या में से बताना है कौन सा सही है। अहल्या सही लिखा है, बाकी सारे गलत हैं। कैसे गलत हैं? देखिए यहाँ पर ई की मात्रा का डिफरेंस है कालिदास और अंजलि में और यहाँ पे शाप। निम्न में अशुद्ध रूप बताना है, कौन सा गलत दिया गया है। मच्छर, मक्खी, जोंक या फिर छिपकली में से, छिपकली में से इनमें दिया गया है और इनमें से सही उत्तर बताना है। मच्छर, मक्खी, जोंक, ये क्या है? सही लिखे हुए हैं, तो इनमें से गलत कौन सा हो जाएगा? डी, छिपकली नहीं होता, छिपकली होता है, मतलब ये जो मात्रा लगी हुई गलत है। अगला प्रश्न है, शुद्ध वर्तनी पर टिक लगाना है, जानवी कैसे लिखा जाएगा। तैतालीसवें प्रश्न में हमें जानवी बताना है, ये सही उत्तर है सी ऑप्शन। दीर्घायु कैसे लिखा जाएगा? चौवालीसवें प्रश्न में कहाँ पर रा की मात्रा लगेगी, तो ए ऑप्शन करेक्ट होगा दीर्घायु में। पैंतालीसवें प्रश्न आते हैं, निम्नलिखित शब्दों में से किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? नीरस की, पारिवारिक की, उज्ज्वल की या फिर अतिथि की। पैंतालीसवें प्रश्न में नीरस, पारिवारिक और उज्ज्वल अतिथि में से सही वर्तनी बतानी है और इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, अतिथि सही लिखा हुआ है, उसके अलावा सारे गलत हैं, बाकी सारे अभी ऊपर हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। नीचे दिए गए शब्दों में से किसकी वर्तनी शुद्ध है? जागृति की, पूजनीय की, अंतर्धान की या फिर अभ्यारण्य की। छियालीसवें प्रश्न का सही उत्तर देना ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अंतर्ध्यान गलत है, अंतर्धान ऐसे लिखा जाता है। अब बात करते हैं पूजनीय लिखने के लिए पूजनीय नहीं होता है, पूजनीय होता है। और जागृति में ये री की मात्रा लगेगी, जागृति। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी सही है? अनुग्रहीत की बतानी है, किस प्रकार से सही होगा, कौन सी मात्रा इसमें लगेगी। उ और री की मात्रा में डिफरेंस दिया गया है चारों में और सही उत्तर होगा अनुगृहीत होता है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अगले प्रश्न पे आते हैं, द्वंद्व बताना है कैसे लिखा जाता है। अड़तालीसवें प्रश्न में द्वंद्व, द्वंद्व, द्वंद्व या फिर द्वंद्व।
तो बताना है इनमें से कौन सा सही है, आप सभी लोग साथ में करते रहिए तो द्वंद्व होता है। ऑप्शन डी। शब्द के सही रूप का चयन करना है, तृष्णा बताना है। तृष्णा है, तृष्णा है, तृष्णा है या फिर तृष्णा है। उनचासवां प्रश्न है, उच्चारण में लगभग सही एक ही जैसा लगता है, बट जो लास्ट ऑप्शन है तृष्णा, ऑप्शन डी, ये करेक्ट है, राइट। अगला प्रश्न है, पचास से पचपन तक के जो प्रश्न दिए गए हैं उनमें एक कोई शुद्ध वर्तनी का है, बाकी सारे गलत दिए गए हैं। श्रृंगार बताना है, कैसे लिखा जाएगा, श्रृंगार का सही तरीका बताना है। यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है, श्रृंगार। सिंगार, श्रृंगार, संग, श्रृंगार नहीं होता, ऑप्शन बी है श्रृंगार होता है। फिफ्टी वन है, अवनति, श्रृंगार, मुश्किल और मातृभूमि, इनमें से बताना है कौन सा सही है। अभी हम लोग यही उत्तर डिस्कस भी कर चुके हैं, तो फिर से श्रृंगार सही होगा, अवनति होता है, मुश्किल भी गलत लिखा हुआ आधा सा होगा और इसके ऊपर से मात्रा जाएगी, मातृभूमि में री की मात्रा। बावनवें प्रश्न में देखते हैं, अंतसाक्षी, अंतरसाक्ष, अंतःसाक्ष या फिर इनमें से कोई नहीं, कौन सा सही है ये बताना है। कौन सा प्रश्न है? बावनवा, इसका सही हो जाएगा अंतः साक्ष्य। लिपि कैसे लिखा जाता है? लिपि, लिपि, लिपि या फिर लिपि, इनमें से बताना है कौन सा सही है। इनमें बहुत बच्चों को कंफ्यूजन होता है, लिपि होता है, लिपि। फिफ्टी फोर्थ प्रश्न है, वर्चस्व, वर्चस्व, वर्चस्व या वर्चस्व, इनमें से बताना है कौन सा सही है और कैसे वर्चस्व लिखा जाता है। तो आप उच्चारित करके भी ढूंढ सकते हैं, वर्चस्व, ऑप्शन बी करेक्ट है। फिफ्टी फिफ्थ प्रश्न है, आगामी, आगमी, आगामी, अगमी, इनमें से सही लेखन विधि है आगामी, ऑप्शन सी राइट। निम्नलिखित शब्दों में से शुद्ध रूप है, प्रज्वलित है, प्रज्वलित है, प्रज्वलित है, प्रज्वलित है या प्रज्वलित है। सारे प्रश्न एक एक करके देखिए और सही उत्तर दीजिए। ऑप्शन एक करेक्ट है, प्रज्वलित होता है। अगला प्रश्न देखिए, शुद्ध वर्तनी बतानी है, अंतर्द्वंद्व, अंतर्देशीय, अंतरराष्ट्रीय, अंतर्भाव, ये इनमें से कौन सा एक सही लिखा हुआ है, बाकी सारे गलत हैं। अंतर्भाव सही है, अंतर्द्वंद्व गलत है, अंतर्देशीय भी गलत है, अंतर्देशीय में ऐसे मात्रा लगेगी, अंतर्राष्ट्रीय भी गलत है, ये रा रेफ की मात्रा नहीं लगेगी, अंतर्द्वंद्व भी गलत है। तो अगला प्रश्न अब देखते हैं, अशुद्ध वर्तनी देखनी है इनमें से, बाकी सारे सही हैं, तीन सही हैं और एक गलत है। अगले प्रश्न में अशुद्ध शब्द बताना है, वांग्मय, उन्नीसवीं, ज्योत्सना, पांचवा, इनमें से बताना है अशुद्ध कौन सा है। वांग्मय सही लिखा है, उन्नीसवीं सही है, पांचवा सही है, जयोत्सना गलत है, ज्योत्सना होता है, आधा जा होगा इसलिए ये गलत लिखा हुआ है।
अगले प्रश्न में हमें बताना है अंतर्राष्ट्रीय कैसे लिखा जाएगा। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन देखिए, यहाँ पर हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके थे फिफ्टी सेवेंथ वाले प्रश्न में और ये वाला गलत किया था। तो यहाँ पर भी हम लोग को वही देखना है कौन सा अंतर्राष्ट्रीय सही लिखा हुआ है। सबसे पहले दो बार रा है और ये है, तो ये तो दोनों गलत है, रा की मात्रा भी नहीं लगी हुई है ऊपर। और अंतर्राष्ट्रीय में ये और ये में बहुत कन्फ्यूज़न है, पहले और सी में बहुत बच्चों को होता है। इसका ऑप्शन ए करेक्ट होगा, अंतर्राष्ट्रीय। साठवां प्रश्न है, शुद्ध वर्तनी का चयन करना है। अ, अस्पृश्यता या अस्पृश्यता, अस्पृश्यता। देखिए चार दिए गए हैं, अस्पृश्यता बताना है सही से हम लोगों को कौन सा सही है ऑप्शन, तो ऑप्शन सी करेक्ट है इसमें। सिक्सटी वन है, अब अधोलिखित शब्द का कौन सा रूप वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है? परमात्मा कैसे लिखा जाता है? परमात्मा, परमात्मा, परमात्मा या परमात्मा? सही उत्तर बताना है और परमात्मा होता है, बाकी सारे गलत हैं। सौंदर्यवर्धक कैसे लिखते हैं? सौंदर्यवर्धक का सही उच्चारण और शुद्ध वर्तनी बतानी है। सौंदर्यवर्धक के लिए चार ऑप्शन है, एक सौंदर्यवर्धक दिया गया, एक सौंदर्यवर्धक, सौंदर्यवर्धक या फिर सौंदर्यवर्धक। इनमें से बताना है कौन सा ऑप्शन सही है। ऑप्शन ए करेक्ट है, सौंदर्यवर्धक। ईर्ष्या का सही उच्चारण और कैसे लिखा जाता है? ईर्ष्या, ईर्षा, ईर्षा या फिर ईर्षा। चार ऑप्शन है, सही बताना है। तो याद रखिए ईर्ष्या पहला ऑप्शन। विशेष लिखने का तरीका बताना है, विशेष, विशेष, विशेष या विशेष। चौसठवां प्रश्न है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ये विशेष। अगले प्रश्न पे आते हैं, दिए गए विकल्प में सही उत्तर बताना है। सही वर्तनी ज़मीन, जमीन, जीमीन या फिर जमीन, इनमें से बताना है कौन सा सही है। पैंसठवें प्रश्न में अगर हम लोग देखते हैं तो ज़मीन होता है, क्या होता है? नीचे नुक्ता लगता है जा पर। ऊपरी लिखत या फिर ऊपरी लिखित या ऊपर लिखित या ऊपरी लिखित, इनमें से बताना है कैसे लिखते हैं और इसको लिखते हैं ऊपरी लिखित। अगले प्रश्न में वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि करना है। श्रृंगार श्रृंखला पहला ऑप्शन है, दूसरा अनुकृति अनुकृति। ऑप्शन ए है पहला सही है, दूसरा दिया गया दोनों की वर्तनी शुद्ध है, या बी ऑप्शन है केवल एक की सही है, सी ऑप्शन केवल दो, या फिर डी ऑप्शन है दोनों ही गलत दिए गए हैं। सिक्सटी सेवेंथ प्रश्न थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, ढंग से देखिए, दोनों ही गलत दिए गए हैं, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। क्यों? श्रृंगार ऐसे, और श्रृंखला भी उसी तरह लिखा जाएगा। और यहाँ पे अनुकृति अनुकृति, ये कृति ये गलत दे दिया गया है। इस प्रकार दोनों ही ऑप्शन गलत हैं। इसी तरह दूसरा भी प्रश्न दिया गया वाक्य वर्तनी शुद्धि का। पहले ऑप्शन में आसक्ति और पारितोषिक दिया गया है, दूसरे में सूक्ष्मता और सुबुद्धि दी गई है। अब इस अड़सठवें प्रश्न में बताना है केवल एक की वर्तनी सही है या केवल दो की वर्तनी शुद्ध है। ऑप्शन सी है एक और दो दोनों की शुद्ध है, या फिर ऑप्शन डी है दोनों ही अशुद्ध दिए गए हैं। तो अड़सठवें में है आसक्ति और पारितोषिक तो सही है, किंतु शुश्रूषा होता है, सूक्ष्मता नहीं होता है, सुबुद्धि। इनमें से दूसरा ऑप्शन क्या होगा, गलत हो जाएगा। सिक्सटी नाइन्थ प्रश्न में बताना है औद्योगिक कैसे लिखा जाता है, औद्योगिक, औद्योगिक, औद्योगिक या फिर औद्योगिक। इनमें से बताना है कौन सा सही है। औद्योगिक ऐसे लिखा जाएगा, ऑप्शन ए करेक्ट है। सत्तरवें प्रश्न में शुद्ध शब्द चुनना है, रामायण, रामायण, रामायण या फिर रामायण, रा बदल दिया गया इनमें। अब बताना है रामायण कैसे लिखते हैं, और बहुत ही इजी प्रश्न है, आई होप ये सभी को आता होगा। रामायण ऑप्शन बी करेक्ट है। इकहत्तरवें प्रश्न में सही वर्तनी बताना है, षष्ठ कैसे लिखा जाता है, षष्ठम, षष्ठ, षष्ठम या फिर षष्ठ। इनमें से बताना है कौन सा उत्तर सही है, तो षष्ठम लिखा जाता है, ऑप्शन बी करेक्ट है। ये बहुत कंफ्यूज करता है, इसलिए इसको बार बार देख लीजिए। इकहत्तरवां प्रश्न। अगला प्रश्न है बहत्तरवां, शुद्ध रूप बताना है, अनाधिकार, अहिल्या, अंतर्ध्यान या फिर ये सभी अशुद्ध हैं। बहत्तरवें प्रश्न में सारे के सारे गलत हैं। अनधिकार होता है, अहल्या होता है और अंतर्धान होता है, ना कि अंतर्ध्यान। शुद्ध वर्तनी बतानी है शमशान कैसे लिखेंगे, शमशान, शमशान, शमशान या फिर श्मशान। तिहत्तरवें प्रश्न को सही से देखिए और शमशान लिखने का तरीका भी देख लीजिए, ऑप्शन सी। चौहत्तरवां प्रश्न है गंगा जल, वे बुनियाद, बड़ा सा, चौपाया। इनमें से बताना है कौन सा सही लिखा हुआ है। इनमें बड़ा सा सही लिखा हुआ, बाकी सारे गलत हैं। गंगा जल एक ही में होता है, बेबुनियाद होता है, चौपाया भी एक ही में लिखा जाता है। अब पचहत्तर से सतहत्तर तक जो प्रश्न है उनमें एक पंक्ति में क्या है, अधोरेखांकित किया गया है, नीचे पे रेखा खींची गई है और वहाँ पर बताना है कौन सा शुद्ध रूप होगा, बाकी के तीन क्या होंगे, अशुद्ध होंगे उनमें से। तो पचहत्तर से सतहत्तर तक देख लेते हैं। उस कवित्री की कविताएं बहुत पसंद की गईं। अब कवित्री की जगह पे क्या होगा, कवयित्री, कवित्री, कवयित्री या कवयित्री। देखिए ये कवित्री उज्जवल बहुत बार पूछा गया प्रश्न है, तो जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा प्रैक्टिस कर लीजिए और एक बार में ही रट डालिए कैसे लिखा जाता है। कवयित्री होता है, ऑप्शन डी करेक्ट। बाकी सारे क्या हैं, गलत हैं। प्रधानमंत्री की भाषा में श्रुति लिपि उसने उसी समय ले ली। अब ये श्रुति लिपि होता है, श्रुतलिपि होता है, श्रुतलिप होता है या श्रुतलिपि होता है। अब इनमें से बताना भी, लिपि हमने देखा था कैसे लिखा जाता है। अब यहाँ पे श्रुतलिपि बताना है हमें कैसे लिखी जाएगी। तो यहाँ पे क्या होगा? श्रुत लिपि, श्रुति नहीं होगा। सतहत्तरवां प्रश्न देखते हैं, भग्गू सेठ तो बहुत ही दुष्चरित्र व्यक्ति है। अब यहाँ पर दुष्चरित्र बताना है कैसे लिखा जाएगा। दुष्चरित्र, दुष्चरित्र आधा सा ये या कौन सा सा लगेगा ये देख के हमें बताना है और यहाँ पर री की मात्रा लगा दी गई है। इस सतहत्तरवें प्रश्न का सही उत्तर है दुष्चरित्र। अब अठहत्तर से बयासी तक जो वर्तनी है उनमें सही वर्तनी का शब्द बताना है। पहला अठहत्तरवां है, इसमें पृथ्वी कैसे लिखा जाएगा वो बताना है। देखिए पृथ्वी सभी को लिखना आता होगा, मुझे नहीं लगता इसमें किसी को दिक्कत है, तो ऑप्शन बी। कौतूहल भी बहुत बार पूछा गया है, कौतूहल, कौतूहल, कौतूहल या फिर कौतूहल, क्या सही होगा? यहाँ पे याद रखिए ऑप्शन बी करेक्ट है, कौतूहल। बहुत जगह बस ऊ की मात्रा में डिफरेंस दे देते हैं, ता पे बड़े ऊ की लगी, बहुत जगह छोटे ऊ की लगा के दे देते हैं और वहीं पे गलती हो जाती है। अगला प्रश्न है रासायनिक कैसे लिखते हैं? रासायनिक, रासायनिक या रासायनिक या फिर रसायनिक, इनमें से सही उत्तर छांटिए। ऑप्शन बी यहाँ भी करेक्ट है, रासायनिक। अष्ट, अष्ट, अष्ट या फिर अष्ट, इनमें से अष्ट बताना है कौन सा वाला अष्ट सही है। ऑप्शन डी करेक्ट है, राइट। अगले प्रश्न पे आते हैं, त्रिदोष बताना है कैसे लिखते हैं। त्रिदोष, त्रिदोष, त्रिदोष या फिर त्रिदोष। ठीक है, सा में डिफरेंस है, पहले और चौथे में बहुत लोगों को कंफ्यूजन होगा, दूसरा और तीसरा तो गलत है ही है। अब बताना है कौन सा उत्तर सही है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा, त्रिदोष। ठीक है, कौन सा सा बनेगा? षटकोण वाला। अगले प्रश्न में देखिए दिए गए शब्दों में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताना है। सर्वोत्तम, सर्वोत्तम, संसरिक, सच्चिदानंद या फिर कीर्ति, इनमें से बताना है कौन सा सही है। सच्चिदानंद सही है। सर्वोत्तम में आधा ता लगेगा, कैसे लिखेंगे? सर्वोत्तम। सांसारिक होता है, सांसारिक। कीर्ति होता है, कीर्ति नहीं। ठीक है, बाकी सारे देख लीजिए। शुद्ध शब्द बताना है, अभ्यस्त, अभियस्त, अभियस्त या फिर अभियस्त। चौरासीवां प्रश्न है, इसका सही उत्तर हो जाएगा अभ्यस्त। अगला है पचासीवां प्रश्न, वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द सही है? स्वतंत्र, स्वातंत्र्य, स्वतंत्र या फिर स्वांतत्र्य, इनमें से बताना है और इसका सही उत्तर है स्वांत, स्वातंत्र्य। ये ऑप्शन भी करेक्ट होगा, स्वातंत्र्य।
छियासवां प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों में से शुद्ध शब्द को पहचानिए। आशीर्वाद, आजीविका, अध्ययन या उन्हीं। इनमें से बताना है कौन सा सही है, शुद्ध बताना है, बाकी तीन अशुद्ध होंगे। इसका सही उत्तर है आजीविका। आजीविका, ठीक है। बाकी आशीर्वाद में छोटी की मात्रा लगेगी, कैसे लिखा जाएगा? आशीर्वाद। दूसरा क्या है? अध्ययन। अध्ययन कैसे लिखा जाएगा? ये रहा अध्ययन। ऊनी में बड़ा ऊ बनेगा, ऊनी। अगले प्रश्न में बताना है कौन सा शुद्ध शब्द है, अधिकार, अनुसरण, अध्ययन या फिर आगामी। इसका सही उत्तर तो अब ऊपर प्रश्न देख ही चुके हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अधिकार में छोटी की मात्रा, यहाँ पर शाह गलत है, दूसरा सा बनेगा, आगामी नहीं आगामी होगा। निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध है, आनुषंगिक, आध्यात्मिक, ऐतिहासिक या फिर दायित्व। इनमें से बताना है, ऑप्शन सी गलत है। क्यों? ऐतिहासिक होता है, ऐतिहासिक, ठीक है, ऐतिहासिक नहीं होता। आनुषंगिक, आध्यात्मिक, दायित्व बाकी सारे सही लिखे हुए हैं। निम्न में वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध बताना है, पूज्य, परीक्षण, प्राण या फिर परीक्षा। इनमें से बताना है कौन सा सही है, तो ऑप्शन डी सही है। परीक्षण यूँ लिखा जाएगा, पूज्य बड़े ऊ की मात्रा, प्राण नहीं प्राण। अगला प्रश्न है, निम्न में वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध है, प्रादेशिक, माधुर्य, व्याप्त या फिर प्रमाणिक। कौन सा यहाँ पर अशुद्ध है? देखिए इतना क्लोज आंसर दिया गया, यहाँ पर सभी को दिक्कत हो जाती है। प्रामाणिक होगा, बाकी सारे सही हैं। ईशा का शुद्ध रूप है कौन सा? ईसा, ईर्षा, ईस या फिर ईसा। इनमें से बताना है कौन सा शुद्ध रूप है इसका, ईसा का। ठीक है, ईशा यहाँ पे कौन सा बना दिया गया है? ये वाला सही होगा, वहाँ पे शलजम वाला गलत है। अगला प्रश्न है, मानक वर्तनी के आधार पर शुद्ध शब्द मृत्यु दंड कैसे लिखा जाता है? यहाँ पर देखिए मात्राएं, मृत्युदंड, मृत्युदंड या मृत्युदंड। ऑप्शन डी करेक्ट है, मृत्युदंड होता है। ऐसे ही अगले में शुद्ध बतानी है, तीन गलत है, परीक्षा या फिर मुमूर्षु, मुमूर्षु या परीक्षा। दो दो ऑप्शन सबके दिए गए हैं और इन्हीं में से पहचान लेना है। मुमूर्ष सही है, मुमूर्षु। बाकी ये वाला बड़ा जो लगा है ना, ये गलत है। परीक्षा गलत है, परीक्षा गलत है। कैसे लिखा जाता है यहाँ पर? ऐसे हो जाता, परीक्षा।
सही वर्तनी बताना है, शुहुद, शुश्रूषा, स्पर्धा या ससीम, इनमें से बताना है कौन सा सही है। और यहाँ पे शुश्रूषा सही है, सूद यहाँ पे ये हा नहीं लगेगा, स्पर्धा में ये वाला होगा, ठीक है, शशीम। अब अगले प्रश्न में अशुद्ध शब्द छांटना है, अर्थात तीन सही है एक गलत है। देखिए चिन्ह, कृपया, दवाइयाँ और निर्भर, इनमें से बताना है कौन सा गलत है। कृपया गलत है, कृपा होता है, ये गलत हो जाएगा। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी का शब्द बताना है। अध्ययन कैसे लिखा जाएगा, और ये मैं अभी बता भी चुकी हूँ पहले, इसको याद रखिए, ऑप्शन सी करेक्ट है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? उत्तरदायी, उत्तरदायी या उत्तरदायी या उत्तरदायी, इनमें से सही बताइए। और ये I hope आप लोग को आता होगा, कई बार इसको लिखते भी हैं, ऑप्शन बी करेक्ट है। ब्राह्मण शब्द का शुद्ध रूप क्या है? ब्राह्मण है, ब्राह्मण है, ब्राह्मण है या ब्राह्मण है? इसके सही से उत्तर देखिए, और इसका भी उत्तर ऑप्शन ए है, ब्राह्मण। देखिए सही से लिखा जाता है, ये भी आप लोग को आता होगा। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध बताना है। चिन्ह, चिन्ह माफ़ कीजिएगा, विवर्त, अनुग्रहित या विरहड़ी, इनमें से बताना है कौन सा सही है। इनमें विवर्त सही है, बाकी गलत है। शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है। ज्योत्सना कैसे लिखा जाता है? ज्योतिसना, ज्योत्सना, ज्योत्सना या ज्योत्सना। ये देखिए, ये भी हम लोग डिस्कस कर ही चुके हैं, तो आप याद रखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ज्योत्सना होता है। अगले प्रश्न में अशुद्ध बताना है, बाकी सारे अर्थात शुद्ध होंगे। कोमलांगी, सम्मिलित, उत्कर्षता या अनुग्रहीत, अनुगृहीत, इनमें से बताना है कौन सा सही। ऑप्शन सी उत्कर्षता गलत है, कोमलांगी सही है, ठीक है, और सम्मिलित सही, अनुग्रहीत भी सही है। शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है इनमें से दैवीप्यमान, देदीपमान, दैदीपमान या फिर देदीप्यमान, इनमें से बताना है। यहाँ पर देदीप्यमान, डी ऑप्शन करेक्ट है। लास्ट प्रश्न है आज का, निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी बताना है। ये आर ओ आर ओ के पेपर में पूछा गया था। कौतूहल, अनधिकार, निरपेक्ष, पौराणिक, कौन सा अशुद्ध है? यहाँ पर कौतूहल सही, अनधिकार सही, निरपेक्ष सही, पौराणिक गलत है। यहाँ पर जो पौराणिक कैसे लिखा जाएगा देख लीजिए, ये छोटी की मात्रा लगेगी, ठीक है, पौराणिक हो जाएगा। तो यहाँ तक हम लोगों ने वर्तनी और वर्णमाला से रिलेटेड जो भी इम्पोर्टेंट प्रश्न थे उनको हल किया है। क्योंकि मैं ऑलरेडी आप लोग के चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ, डिटेल में पढ़ाया हुआ है, तो प्रश्नों में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं दिया है, सिर्फ उत्तर बताया है। यदि आपको लगता है कि साथ में उत्तर और भी ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, मैं वो भी कर दूँगी। पर अच्छा होगा आप लोग पहले चैप्टर तैयार कर लें, फिर इन प्रश्नों को हल करें। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, लाइक कीजिए और लोगों को भी शेयर कीजिए जिनके भी रिसेंटली एग्ज़ाम होने वाले हैं। हिंदी उनको काफ़ी ये इंपॉर्टेंट है, ये हिंदी काफ़ी ये लेक्चर आपको फ़ायदेमंद रहेंगे, आपकी काफ़ी हेल्प करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके साथ में जीएस की क्लास और भी क्लासेस अवेलेबल हैं, आप चैनल पर विजिट कर सकते हैं, उन वीडियो को देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लोगों को भी शेयर कीजिए। धन्यवाद।